हमारे बड़े बुजुर्ग का हमेशा कहा करते हैं कि जब जब धर्म की हानि होती है और अधर्म बढ़ता है तब तब श्री कृष्ण हर युग में अपना एक नया रूप धारण करते हैं ताकि वह अधर्म को नष्ट कर और धर्म की रक्षा कर सके। यह माना चाहता है कि हमारे भगवत गीता में जीवन की हर बात कही गई है। इस ग्रंथ में श्रीकृष्ण स्वयं अर्जुन को उपदेश देते हैं कि वह महाभारत का युद्ध कैसे लड़ सके जिससे उनकी जीत हो। इसलिए ये कहा जाता है कि अगर हमें भी अपने जीवन में सफलता पानी है तो हमें भगवत गीता जरूर पढ़नी चाहिए। भगवत गीता में कुछ ऐसी बातें लिखी गई है जो हमें सफलता की ओर ले जाता है। आई, मानव शरीर एक कपड़े का टुकड़ा है। गीता के श्लोक में श्रीकृष्ण ने मानव के शरीर को एक कपड़े का टुकड़ा बोला है, जहां उन्होंने ये दर्शाते हुए कहा है कि ऐसा कपड़ा जो आत्मा हर जन्म में बदलती है। इसका मतलब ये है कि मानव शरीर का आत्मा अस्थायी वस्त्र है। अर्थात हमें मानव की पहचान उसके शरीर से नहीं, उसके मन से, उसकी आत्मा से करनी चाहिए। ई क्रोध भ्रम की निशानी है। ये कहा जाता है कि क्रोध एक सामान्य भावना है जो हर किसी इंसान के अंदर रब बसता है, लेकिन एक रोचक बहुत ही नुकसानदायी है क्योंकि ये कहीं ना कहीं मानव के अंदर एक भ्रम पैदा करता है, जहां मनुष्य अच्छे और बुरे की पहचान करना चाहता है। इसलिए जरूरी है कि मनुष्य क्रोध की राह से दूर होकर शांति की राह को अपनाए। ई जीवन का संतुलन बहुत जरूरी है। ये तो हम सभी जानते हैं कि किसी भी चीज का अति हो जाना काफी घातक होता है, चाहे वह फिर रिश्तों की मिठास हो या उनकी कड़वाहट, खुशी हो या गम। हर तरीके से हमें अपने जीवन का संतुलन बनाकर रखना चाहिए। आईवी स्वार्थी होने से बचे। अगर जीवन में सफलता का पड़ाव चुनना है तो हमें स्वार्थी होने से बचना होगा, क्योंकि स्वार्थी एक ऐसा स्वभाव है कि जो हमें अन्य लोगों से दूर कर देता है। सही माने मायने में बोला जाए तो यह उस आईने में पड़े धूल की तरह है जो हमें अपना चेहरा देखने से रोकता है। इसलिए अगर जीवन में खुशियां पानी है तो हमें निस्वार्थ भाव से हर काम करना पड़ेगा। ईश्वर हमेशा हमारे साथ है। यह माना जाता है कि जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होते हैं, अर्थात भगवान हर मनुष्य के साथ होता है, उसके अच्छे कर्मों के साथ भी और बुरे कर्मों के साथ भी। बस फर्क है कि जब भी मनुष्य सत्य की राह को अपनाता है तब उसके जीवन में एक ऐसा बदलते दौर आता है जहां वह ना भविष्य की चिंता करता है और ना ही अतीत की। वी कर्तव्यों से मुंह मोड़े। ये बहुत ही अहम बात कही गई है गीता में कि कभी भी हमें अपने कर्मों को करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। ये बात हमें हमेशा सिखाई गई है कि हमें अपना कर्म करते रहना चाहिए और फल की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमें अपने कर्म के अनुसार ही फल मिलता है।
वी इच्छाओं पर नियंत्रण रखें। यह माना जाता है कि मनुष्य की सबसे बड़ी समस्या उसकी इच्छाओं से शुरू होता है। जिससे उसकी इच्छाएं बढ़ने लगती है वैसे वैसे मनुष्य के जीवन में कठिनता आने लगती है। इसलिए जरूरी है कि हम अपने इच्छाओं के ऊपर काबू रखें। वी शक ना करें। संदेह हर मजबूत से मजबूत रिश्ते को नष्ट कर देता है, जिससे यह मनुष्य का दुख का कारण बन जाती है। इसलिए जीवन में अगर रिश्ते को बचाना हो या फिर जीवन में एक सफल रिश्ता बनाना हो तो अपने अंदर सबकी भावना ना रखें। इक्स मृत्यु से ना डरे। हमारे जीवन का सबसे अहम सत्य यह है कि जो इंसान इस धरती पर आता है वह कभी ना कभी धरती की मिट्टी में समा जाता है। इसलिए हमें कभी भी मृत्यु से नहीं डरना चाहिए, क्योंकि मृत्यु के डर से हम अपने वर्तमान के खुशियों में शामिल नहीं हो पाते हैं। इसलिए जरूरत है कि उस सच्चाई को अपनाना और अपनी खुशियों का आनंद उठाना। यही थी भगवत गीता की कुछ अनकही बातें जो सामान्य इंसान को सफलता की राह पर पहुंचाने में मदद करता है और उनकी हर मुश्किलों का सामना करने का तर्क देता है। इसलिए जीवन में किसी भी प्रकार की कठिनाइयां हो या फिर राह में कितने भी बाधक हो, हमें अपने जीवन की राह को सही मायने में चुनकर उसे सफल बनाने की कोशिश करनी चाहिए। जब बहुत परेशान हो तब श्री कृष्ण की यह नाइन बातें आपका दुख दूर कर देंगी। पवित्र गीता की यह है सबसे महत्वपूर्ण जरूरी बातें।